Hello everyone, it's your eyes bhai and yeah, आज वीडिव मैं आपको दिवाले वित क्लाप्स इवेंट के गेम 3 का सॉलिशन में प्रवाइड करूँगा ये यार गेम 3 और गेम 3 का सॉलिशन में आपको दो वीडियोस में प्रवाइड करूँगा पार्ट 1 में डाल दूँगा 11 बजे और पार्ट 2 डाल दूँगा 12 बजे तक तो ये चलो लाप को सॉलिशन प्रवाइड करता हूँ, उससे पहले 2-3 इन प्रवाइड पॉइंट पहला ये कि मैंने सॉलिशन बनाएं लापς के वो क्यों क्यों क्लैप्स में जाकर बनाएक, क्योंकि गेम अभी ओ्पेन हुआ है और मैने सॉलिशन पेले से बनागे रखे तो में क्यों क्लैप्स से लाप करूँगा, आप यहीं से करिएगा second most one point जब मैं second part डाल दूँगा तो इस परको वीडियो की नीचे भी आपको second part की link मिल जाएगी third most one point अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना and final most one point न्यूटरन स्कूल फुस्ट आपने कोर्स की link description box में उसके check out कर ले ना अगर आप fourth year में है तो best course होगा आपके लिए बाकी बाते आगे करेंगे so यह अपना diwali game 3 का challenge है and इसमें पहले first lap का solution में आपको provide करता हूँ जैसे कि पिछले game रहे game 1, game 2 उसमें जो first lap थी सबके question mostly same है ठीक है बस एक question different होता है बाकी सबके question सारे same ही होते है जो मैंने main video बनाई थी दिवाली challenge के उपर उसके link में description box में provide कर दूँगा उससे देख ले ना अगर उससे देख लोगे तो यह जो starting on a lap से सारी games की आप अराम सी complete कर लेंगे तो चलिए lap को start करते है इसमें भी यार वही है सब कुछ पिसले दोनों game के भी first lap में यही questions थे तो इसको I understand करके submit कर देना same questions है तो I hope आप यह कर लेंगे और आपने मेरी पिसले lap देखी होंगी सीरा देखते हैं यह सही है हाँ सीरा तो यह हो गया बस यह lap complete होगे बस एक question different था बाकी complete video description box में उससे देख लेना side out clear हो जाएगे और अगर इस part को lab में आपको green tick चाहिए हो तो इस lap को कम से कम 10 मिन तक चलने देना ठीक है मैं end कर रहा हूँ बट आप कम से कम 10 मिन तक चलने कि इसमें एकी task है और वो भी यह lap completion मतलब आपको lab पूरीता से complete ही करनी पड़ेगी बाकी इसमें एक glitch है वो क्या हो मैं आपको बताऊंगा आगे तो lab को start करते हैं यह complete question में दिवाली game 3 की flutter के बारे मिसे काया गया है उस पे काम कैसे करते हैं वो बताए गया है तो आप हो जाएगी starting में ऐसा open होगा यहां पर तीन dots पर क्लिक करना टर्मिनल पर जाना new terminal पर क्लिक करना और मेरा ऐसा कुछ terminal open होगा है आप सबसे पहले यह command हम लोग रन करना है एक app create करने के लिए जिसका name होगा first app paste करना इंटर करना यह अगर पूछे तो उसको allow कर देना इंटर क आप आपका create हो जाएगा फिस cd करेंगे इस परको directory में फिर टर्मिनल विंडो को close कर देंगे ठीक है तो इसको one copy करना इसका ऐसा output generate होगा paste करना इंटर करना cd कर लिया आप exit लिखके टर्मिनल विंडो को close कर देना यह काम हो गया क्या है जो हम लोग डायक्ती बनाई है my first app कि उसको open करेंगे तो वो कैसे करना यहाँ पे explorer पे जाना open folder पे जाना और यह अपने आप इतना लिख के आएगा ठीक है नीचे आना first app में यहाँ पे क्लिक करना अब ok करना ok करने के बाद यह बड़को directory open हो जाएगी आपके लिए page reference होगा अब आगे चलते हैं अब हम लोग copy करना paste करना इंड़ करना यहाँ पे आपको आपका app so भी हो जाएगा अब यह ऐसा दिखता है अब आगे चलते हैं अब hot reload feature को add कर देंगे hot reload basically यह होता है कि जैसे मैंने यहाँ पे कुछ किया जैसे मानों मैं code में change किया मैंने जैसे HTML file में कोई भी code मैंने change किया फिर मैंने ज Dart file होगी Dart programming language होती है जो हम लोग यूज करते है Flutter framework के लिए उसके अंदे class होगी my app उसके अंदे यह लिखा होगा Flutter demo homepage इस तरह ठीक है इसको हम लोग चेंज करना है यह लिखना है तो इसको copy करना बाकि इसको refresh होने हम थोड़ा time लगता है जो live server का page है इसके कोई answer नहीं है ज इसको थोड़ा नीचे करेंगे हम लोग यहां नीचे आना इस पर क्लिक करना इसको remove करना हम लोग को quotes को रहने देना और फिर जो copy किया उसको paste कर देना then command s windows में हो तो control s की मतलब से paste कर देना फिर यहां पे R, R की जो है बस R दबाना है यह hot reload हो जाएगा और यहां पे आपको तो हम लोग की lab complete हो गई है, lab को end करते हैं, अब अगर आप वापा जाएंगे तो आपको इस पर को lab के name के बगल में green ticks हो जाएगा, यहां पर, अब second lab का solution आपको provide करता हूँ, build a two screen filter application वाली, यह अपनी lab है, lab को start करते हैं, सेम वही काम करना है सब में, logic जो था पहली lab का, वह जैसे यह page open होगा, यह white theme होगी, फिर इकदम से change हो जाएगी, ठीक है, काफिलो के मन में यह doubt भी आ रहा होगा, तो यहां पर तीन dots पर क्लिक करना, terminal पर जाना, new terminal पर क्लिक करना, जगवाण copy किया, paste करेंगे, allow करना, enter करना, app create हो जाएगा, अब cd करेंगे, जैसे पहली lab मे जाएगा, यहां पर आ गए, अब ok पर क्लिक कर देना, यह open हो जाएगा, praise refresh हो जाएगा, आपके लिए, अब फिर से flatter वे server को run करेंगे, ठीक है, तो इस कोपी करना, जो folder आपने open किया, उसका code यहां पर सो हो जाएगा, 3 dots पर क्लिक करना, terminal पर जाना, new terminal पर क्लिक करना, यह open जाएगा, तो जो command copy किया है, paste करना, run करना, server run होने लगेगा, यहां पर live server को आप देख भी सकते है, command copy करना, paste करना, इंटर करना, अभी तो ऐसा कुछ app है नहीं, अभी starting में यही सो होगा हम लोगो, flatter demo homepage, आगे चलते हैं, designing our application, design कैसे करते हैं, ऐसा कुछ application हम लोग डिजाइ तो lab को मैं end कर देता हूँ, but बात यह है कि आप लोग करेंगे game के अंदर, मतलब दिवाली game 3 जो है, उसके अंदर, तो उसके अंदर आपको यहां points नहीं सोगे, but एक बार एक चीज़ ट्राई करना, अगर lab को यहां तक कर लेना, तो end करके एक बार देखना, क्या पता आपक आपको पुरा solution प्रएट करता हूँ, उसकी को इटेंसर नहीं है, but मैंने सोचा, आपको बता दूँ एक trick, क्या बता काम कर जाए, मैं भी कल जब open होगा game, तो करके देखूंगा, तो यह बनाना है, तो main.dart file जो है, lib के अंदर, उसके अंदर यह code हम लोग को लिखना है, जो पहले से होगा, उसको remove करना है, इसको copy करना, आप यहाँ lib में जाना, main.dart file को open करना, click करना, control v, जो code copy किया था, वो यहाँ आ गया है, आप command s या control s की मतल्स से save कर दिना, save करते हो चलना है, अब फिर यहाँ पर r लिखना, यहाँ पर आके इसको refresh करा लें, यह हर बार करते जितने बार code change करना, तो सब कुछ सही रहेगा, ठीक है, हम next task है, managing list view data, तो उसमें एक list को हम लोगो declare करना है, तो इसमें बताया है, list को declare कैसे करते हैं, फिर नीचे आना, my app class में यह code को हम लोगो replace करना है, तो इसको copy करना, my app class भी आप लोगो main.dart में मिल जाएगा, main.dart file म और यह वाला remove कर देना, नीचे तक, और जो copy किया है, उसको paste कर देना, ctrl s हो गया, यहाँ पर r दबाना, refresh हो गया, और फिर इसको refresh कर देना, यह काम हो गया, अब आगे बढ़ते हैं, अब adding attractivity, उसके लिगा करना है, my app में जो code है, उसको replace करना है, तो इसको copy करना, फिर से और यह काम करेंगे, यहाँ तक, नीचे तक remove कर देना, जो copy किया page करना, ctrl s, यहाँ पर r, और यहाँ पर page refresh, यह काम भी हो गया, आगे चलते है, creating a detail page, पहला page हम लोगों create कर दिया, कौन सा वाला, यह वाला, अब यह वाला create करेंगे, तो detail page को create करने के लिए, यह content को, इस code क हम लोगों नीचे add करना पड़ेगा, तो इसके one copy करना, यहाँ पर click करना, नीचे आना, page करना, ctrl s, यहाँ पर r, और यह page आपका हो गया refresh, अभी तक यह output हो रहाए, यह भी हो गया, अब दोनों pages में navigate करना है, तो उसके लिए कुछ code को add करना पड़ेगा, वो कैसे करेंगे तो my app में navigator.puss को add करेंगे, तो इस command copy करना, और my app class में इसको add करना है, पुराने वाले को replace कर देंगे, तो फिर से वही चीज़ करना है, class से आना, my class वाले content को ऐसे copy करना, remove करना, paste करना, तो यहाँ पर my app class का जो पहले से content था, उसको remove किया है, और जो copy किया था, उसको paste कर अब control S, यहाँ पर R, और यहाँ पर refresh, अब हमनों navigate कर पाएंगे, दुनों pages के बीच में, ऐसे, यह काम हो गया, अब my app को फिर से हम लोग अपडेट करना है, I hope यह last बार होगा, तो इसको copy करना, then यहाँ से, इसको remove करना, paste करना, command S, control S, R, and then यहाँ पर refresh, यह भी हो गया, अ उसमें content थोड़ा or add करना है, code or add करना है, तो उसके लिए इसको copy करना, और इसके नीचे जो my details है, इसको remove करना, और जो copy किया, paste करना, control S, और जैसे हम लोग ने my app class का code add किया था, तो इसमें यहाँ पर error आया, मैंने देखा नहीं, but error आएगा ही, क्योंकि जो नीचे वाला class ह my details वाला class, उसमें navigator.post के बार में पता होना चाहिए, तो जब हम लोगोंने my details class वाला code को add कर दिया नीचे, तो यहाँ से error भी चला गया, तो जब आप इस वाले code को add करें, और उसमें error आया, तो टैंसल लिंग को विजरूत नीचे आके इस code को add कर देना, तो फिर error चला जा class वाला है, वो जो सबसे आखरी my ke class का code है, उसको add करना है, क्योंकि हम लोगोंन क्या किया है? my ke class का code पहले add किया है, फिर remove किया है, फिर दूसरा add किया है, तो try करना, जो आखरी मेघिक है meinem my class वाला code है, सीधा इसको add करना, तो time आपका और बच जाएगा, ए нас पहली बार कर स जाएंगे तो आपको इस पर को लाप की नेम के बगल में भी ग्रीन टिक्स होगा यहाँ पर चलो अब मैं आपको बताता हूँ निटरन स्कूल के फुस्ट्राइपन कोर्स के बार में यह पे आपटर प्लेस्वन प्रोगाम में निटरन स्कूल का इसमें गयांटरी सिटीजी 5 लाइक से 40 लाइक की जॉब लगती है इस पर को को कोर्स में आपको बेस्टिंग क्लास इंडेस्टिमेंटर्स पड़ाते हैं अगर आप 4th year में तो यह बेस्ट कोर्स होगा आपके लिए इस पर को कोर्स की लिंक डिस्क्रिशन बॉक्स में बाकिया कॉंटक नमबर भी गिव करते हैं उससे पहले दो में पॉइंट्स पहला यह नूट्रीन स्कूल के अफसाइट से लाउंच पैट इनिसीटू को चका आट करना मत भूलना उससे आप प्रोगामिंग फंडामेंटल कोडिंग स्किल्स को स्टॉंग कर सकते हैं का में लिए फ्रीव कोस्ट है सेकेंड